नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
थर्ड वेव अलर्ट जारी, पाँच दिन में 242 बच्चे पॉजिटिव, स्वास्थ्य मंत्रालय ने चेताया। देश में कोरोना की तीसरी लहर की आहट सुनाई पड़ने लगी है। बता दें, बेंगलुरु में पिछले पाँच दिनों में 242 बच्चे कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। अधिकारियों को डर है कि संक्रमित बच्चों की संख्या में वृद्धि भी हो सकती है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से चेतावनी दी गई है कि बच्चों में संक्रमण का खतरा और बढ़ सकता है। मंत्रालय के एक अधिकारी ने बताया कि संक्रमित बच्चों की संख्या में बेंगलुरु में कुछ दिनों में तिगुनी हो सकती है और यह बड़ा खतरनाक है। अधिकारी ने बताया कि इससे बचने के लिए हम बस इतना कर सकते हैं कि अपने बच्चों को घर के अंदर रखकर इस वायरस से बचाए जा सकते हैं। डेंगू और चिकनगुनिया से निपटने के लिए WHO ने झारखंड मॉडल को सराहा। डेंगू और चिकनगुनिया दिल्ली और दूसरे महानगरों में हर साल मासूमों की जान लेता है, लेकिन झारखंड ने इस बीमारी पर महज कुछ दिनों में लगाम लगा लिया है। बता दें, विश्व स्वास्थ्य संगठन के रणनीतिकारों के बीच इन दिनों झारखंड मॉडल की चर्चा हो रही है। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने अपनी एक रिपोर्ट में डेंगू पर विस्तार से लिखा है। इसे WHO ने अपने जर्नल में एक सक्सेस स्टोरी के रूप में प्रकाशित किया है। इसके माध्यम से बताने की कोशिश हो रही है कि अगर सरकारी अमला मुस्तैदी से काम करे तो बड़ी से बड़ी बीमारी पर काबू पाया जा सकता है। सलीमा और निक्की को झारखंड सरकार ने दिया मकान, 50-50 लाख रुपए, स्कूटी, लैपटॉप और स्मार्टफोन। टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारतीय महिला हॉकी टीम का प्रतिनिधित्व करने वाली निक्की प्रधान और सलीमा टेटे बुधवार को रांची पहुंची। बता दें, रांची के बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पर पहुंचने पर जहां खेल मंत्री हफीजुल हसन ने जोरदार स्वागत किया, वहीं प्रोजेक्ट भवन में सीएम Hemant Soren ने दोनों बेटियों को सम्मानित करते हुए बेहतरीन खेल के लिए शुभकामनाएं देते हुए उज्जवल भविष्य की कामना भी की है। बता दें, इस दौरान सीएम श्री सोरेन ने दोनों खिलाड़ियों को 50-50 लाख रुपए का चेक, स्कूटी, लैपटॉप और स्मार्टफोन प्रदान किया। साथ ही दोनों खिलाड़ियों को उनकी इच्छा अनुसार शहर में मकान की सौगात देने की भी बात कही है। झारखंड के चौवन प्रतिशत विधायकों पर दर्ज हैं आपराधिक मामले। राज्य विधानसभा में चुनकर आए इक्यासी विधायकों में से चौवालीस के खिलाफ आपराधिक मामले दर्ज हैं, यानी राज्य के चौवन प्रतिशत विधायकों पर मामले दर्ज हैं। इनमें से चौंतीस विधायकों के खिलाफ गंभीर आपराधिक मामले दर्ज हैं। बता दें, गंभीर आपराधिक यानी दुष्कर्म, हत्या, हत्या के प्रयास आदि के मामले दर्ज हैं। संबंधित विधायकों ने चुनाव के दौरान आयोग में दिए गए अपने शपथ पत्र में इसका उल्लेख किया है। टाटा स्टील में ट्रेड अप्रेंटिस के लिए स्थानीय की ही होगी बहाली, वरना होगा आंदोलन। टाटा स्टील में ट्रेड अप्रेंटिस बहाली के मुद्दे को लेकर जेएमएम के विधायक गोलबंद हुए हैं। बता दें, जेएमएम विधायकों ने कहा है कि ट्रेड अप्रेंटिस में बहाली के बजाय शत प्रतिशत झारखंडी लोगों की ही नियुक्ति हो। ऐसा नहीं करने पर कंपनी के चारों गेट को जाम कर प्रदर्शन किया जाएगा। बता दें, इस दौरान कंपनी प्रबंधन को स्मारक पत्र सौंप कर अल्टीमेटम भी दिया गया है। वहीं कंपनी की ओर से चीफ सीएसआर सौरभ राय ने उच्च अधिकारियों से बात कर जल्द उचित कार्रवाई करने का आश्वासन भी दिया है।
रूपा तिर्की मामले में पुलिस पर भरोसा नहीं, सीबीआई जांच को लेकर तेरह को सुनवाई। झारखंड हाई कोर्ट के जस्टिस एस के द्विवेदी की अदालत में साहिबगंज की महिला थाना प्रभारी रूपा तिर्की की मौत मामले की सीबीआई जांच को लेकर दाखिल याचिका पर सुनवाई हुई। बता दें, अदालत ने सुनवाई की अगली तिथि 13 अगस्त को निर्धारित किया है। इस मामले में रूपा तिर्की के पिता देवानंद उरांव ने सीबीआई जांच के लिए याचिका दाखिल की है। देवानंद उरांव की ओर से अधिवक्ता राजीव कुमार ने अदालत को बताया कि उनकी पुत्री की हत्या की गई है। पुलिस इसे प्रेम प्रसंग का मामला बता आत्महत्या का रंग दे रही है। इसकी बेटी रूपा तिर्की का शव जिन परिस्थितियों में मिला था, उसे प्रतीत होता है कि वह आत्महत्या नहीं है। खेल और खिलाड़ियों के हित में उठाए जा रहे हैं कई कदम। मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा है कि राज्य अब खेलों में भी अपनी अलग पहचान बनाने की दिशा में तेजी से आगे बढ़ रहा है। अभी तो शुरुआत है, आने वाले दिनों में और तेजी आएगी। बता दें, राज्य गठन के बाद पहली बार खेल पदाधिकारियों की नियुक्ति हुई है। राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता में बेहतर प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ियों की सीधी नियुक्ति भी हो रही है। अब तक 40 खिलाड़ियों को नियुक्ति पत्र प्रदान किया जा चुका है। खिलाड़ियों को पुरस्कृत और सम्मानित किया जा रहा है। हर पंचायत में खेल मैदान विकसित किए जा रहे हैं। एस्ट्रोटर्फ स्टेडियम भी बनाए जा रहे हैं। इसका मकसद यही है कि यहाँ के बेटे बेटियों के हुनर को निखारने के लिए सभी सुविधाएं उपलब्ध हो। खिलाड़ियों के लिए रेसिडेंशियल सेंटर और डे बोर्डिंग। मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री ने कहा है कि विभिन्न खेलों के लिए रेसिडेंशियल सेंटर और डे बोर्डिंग खोलने की कवायद चल रही है। डे बोर्डिंग में प्रशिक्षण के लिए चयनित खिलाड़ियों को सरकार की ओर से प्रतिदिन पाँच सौ रुपये दिए जाएंगे। दोनों सेंटरों में खिलाड़ियों को ट्रेनिंग देने के लिए उत्कृष्ट कोच भी रहेंगे। खेल प्रतियोगिताओं के दौरान किन्हीं वजहों से चोटिल होने वाले खिलाड़ियों के इलाज का पूरा खर्च सरकार उठाएगी। छात्राओं पर लाठी चलाने वाले एसडीओ सुरेंद्र कुमार का तबादला। मंत्री से मिलने गई इंटर फेल छात्राओं पर लाठी चलाने वाले एसडीओ सुरेंद्र कुमार का तबादला कर दिया गया है। बता दें, सरकार ने उनका यहां से तबादला कर उनकी जगह प्रेम कुमार तिवारी धनबाद के एसडीओ बनाए गए हैं। प्रेम तिवारी वर्तमान में रांची के गेल के सक्षम पदाधिकारी हैं। बता दें, सुरेंद्र कुमार को एसडीओ धनबाद से पर्यटन, कला, खेलकूद, युवा और सांस्कृतिक विभाग रांची का अवर सचिव बनाया गया है। झारखंड में चौदह नए केस मिले हैं, जो रांची से चार, हजारीबाग से एक, धनबाद से एक, रामगढ़ से एक, देवघर से दो, लातेहार से एक, खूंटी से तीन, गढ़वा से एक मिले हैं। झारखंड में छब्बीस मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। बता दें, झारखंड में कुल मौत की संख्या इक्यावन सौ तीस है, वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या एक सौ छियानवे है। भारत में इकतालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या तीन लाख बयासी हज़ार इक्कीस है।
झारखंड में एक्टिव केस इस प्रकार हैं। रांची बासठ, पूर्वी सिंहभूम ग्यारह, हजारीबाग तीन, बोकारो चार, धनबाद चौबीस, रामगढ़ ग्यारह, पश्चिमी सिंहभूम एक, कोडरमा अठारह, पलामू जीरो, देवघर ग्यारह, गुमला एक, गिरिडीह दो, लातेहार चार, खूंटी दस, सरायकेला खरसावां चार, सिमडेगा पाँच, गढ़वा एक, लोहरदगा छः, चतरा एक, गोड्डा तीन, जामताड़ा तीन, साहिबगंज तीन, दुमका एक, पाकुड़ से सात मरीज एक्टिव हैं। धनबाद जज मौत मामला। धनबाद के जिला एवं सत्र न्यायाधीश उत्तम आनंद की मौत के मामले में गिरफ्तार ऑटो चालक लखन वर्मा और उनके सहयोगी राहुल वर्मा की ब्रेन मैपिंग और नार्को टेस्ट कराए जाएंगे। बता दें सीबीआई दोनों का गुजरात के फोरेंसिक साइंस लैब में टेस्ट कराएगी। दोनों को अपने साथ ले जाने के लिए बुधवार को सीबीआई ने उनकी रिमांड अवधि बढ़ाने संबंधित आवेदन न्यायालय में दी है, जिसे कोर्ट ने मंजूरी कर दिया। बता दें सीबीआई की विशेष दंडाधिकारी शिखा अग्रवाल के न्यायालय में सीबीआई के एसएसपी सह केस के आईओ विजय कुमार शुक्ला ने आवेदन देकर दोनों का 10 दिनों की रिमांड अवधि बढ़ाने की मांग की है। प्रतिबंधित पान मसाला के बड़े कारोबारियों पर होगी कार्रवाई। रांची में प्रतिबंधित पान मसाला के बड़े कारोबारियों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। बता दें जिले में तंबाकू नियंत्रण अधिनियम का सख्ती से पालन कराया जाएगा। बता दें रांची के उपायुक्त ने बुधवार को तंबाकू नियंत्रण के लिए बने धावा दल और छापेमार दस्ते के प्रशिक्षण कार्यशाला का उद्घाटन करते हुए यह बातें कही। इसके लिए उन्होंने कार्यशाला में मौजूद अधिकारियों को निर्देश भी दिए। उपायुक्त ने सभी प्रखंड विकास पदाधिकारी को अपने अपने क्षेत्र में स्कूलों का सर्वे करने का निर्देश दिया और शिक्षण संस्थान के सौ गज के दायरे में प्रतिबंधित पान मसाला और तंबाकू युक्त पदार्थों की बिक्री पर कार्रवाई करने को कहा। एचईसी प्रबंधन ने पचहत्तर प्रतिशत वेतन देने का निर्णय लिया। करीब चार माह से वेतन नहीं मिलने से आक्रोशित एचईसी के कामगार बुधवार की सुबह से ही एचईसी मुख्यालय के समक्ष जुट गए। बता दें करीब तीन घंटे तक मुख्यालय के सामने प्रदर्शन और सभा की गई। बाद में प्रबंधन ने श्रमिक नेताओं के साथ वार्ता की और तय किया गया कि 13 अगस्त को कामगारों को पचहत्तर और अधिकारियों को पच्चीस फीसदी वेतन भुगतान किया जाएगा। कामगारों को शेष पच्चीस फीसदी वेतन इसी माह के अंत तक दे दिया जाएगा। इसके बाद प्रदर्शन स्थगित कर दिया गया। स्वतंत्रता दिवस की तैयारियां जोर शोर से। रांची के मोराबादी मैदान में स्वतंत्रता दिवस की तैयारियां जोर शोर से चल रही है। बता दें इसी क्रम में बुधवार को मोराबादी मैदान में जवानों ने परेड की रिहर्सल की। तेरह अगस्त को परेड का फुल ड्रेस रिहर्सल किया जाएगा। वहीं पंद्रह अगस्त को झंडोत्तोलन के मौके पर विभिन्न जवानों के टुकड़ियों द्वारा परेड प्रस्तुत की जाएगी। बता दें पंद्रह अगस्त को होने वाली परेड में इस वर्ष Jharkhand arms force, CRPF, CISF, ITBP, Jharkhand police की महिला बटालियन, झारखंड जगुआर, एसएसबी की बटालियन के साथ साथ एनसीसी कैडर भी शामिल होंगे।
लाभुक को दौड़ाने वाले बैंकरों पर कार्रवाई की जाएगी। पलामू उपायुक्त। पलामू उपायुक्त शशि रंजन की अध्यक्षता में बुधवार को समाहरणालय के सभागार में कृषि, पशुपालन, गव्य विकास, सहकारिता एवं मत्स्य विभाग की समीक्षात्मक बैठक हुई। इसमें पीएम किसान और प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत केसीसी, पशुपालन, गव्य विकास एवं गव्य विकास आदि विभाग से संबंधित कार्यों की समीक्षा की गई। उपायुक्त ने विभिन्न विभागों की समीक्षा करते हुए सभी लाभुकों को लाभान्वित करने की बात कही। साथ ही इन कार्यों में होने वाली परेशानियों का निष्पादन करने का निर्देश भी दिया। पलामू के युवाओं ने विधायक को मुख्यमंत्री के नाम सौंपा ज्ञापन। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग के नियमावली से पलामू के लिए हिंदी और मगही को हटाए जाने पर युवाओं ने बुधवार को पाटन छतरपुर विधानसभा की विधायक पुष्पा देवी को मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन सौंपा। ज्ञापन के माध्यम से आनंद कुमार ने कहा कि जिन भाषाओं को नियमावली में स्थान दिया गया है, इससे पलामू के लोगों का दूर दूर तक कोई सरोकार नहीं है। पठन पाठन से लेकर दैनिक दिनचर्या में भी इन भाषाओं का प्रयोग नहीं किया जाता है। देवघर में सात साइबर अपराधी गिरफ्तार। देवघर पुलिस ने बुधवार को अपने साइबर इकाई के साथ मिलकर कार्रवाई करते हुए जिले के विभिन्न इलाकों से सात साइबर अपराधियों को 10 मोबाइल एवं 10 सिम कार्ड के साथ गिरफ्तार किया है। बता दें, साइबर थाने में आयोजित एक संवाददाता सम्मेलन में देवघर के पुलिस अधीक्षक मुख्यालय मंगल सिंह जमुदा एवं साइबर पुलिस अधीक्षक नेहा बाला ने संयुक्त रूप से बताया है। धनबाद में तीन जगहों पर धंसी जमीन, बना गोफ। धनबाद बोकारो फोरलेन मार्ग से महज 300 मीटर की दूर पर धर्मा बांध ओपी क्षेत्र के बिलबेरा के पास तीन जगहों पर अचानक गोफ बन गए हैं। इससे काफी आग व गैस से निकलने से इलाके में अफरा तफरी मच गई है। वहीं अनहोनी की आशंका से इलाके के महिला पुरुष सड़क पर उतर कर भूधंसन स्थल की जल्द भरपाई की मांग करने लगे। वहीं युवकों ने तेतुलिया साइडिंग मार्ग की ट्रांसपोर्टिंग बाधित कर दी है, जबकि महिलाओं ने गोविंदपुर क्षेत्रीय कार्यालय पहुंचकर प्रबंधन के खिलाफ प्रदर्शन भी किया। रांची में हाथियों का आतंक जारी, दो लोगों को पटक कर मार डाला। राजधानी रांची के बुढ़मू थाना क्षेत्र में हाथियों का आतंक लगातार जारी है। बता दें, बुधवार को भी अपने झुंड से भटके हाथी ने उमे डंडा पंचायत में दो लोगों को कुचल कर मार डाला है। जानकारी के अनुसार सोसाई पोल्ट्री फार्म कर्मी अनिरुद्ध साहू और लोहरदगा जिला के बगड़ू थाना क्षेत्र के मेरले निवासी को हाथी ने कुचल दिया है। झारखंड में क्राइम पर लगाम के लिए एटीएस करेगी छापेमारी। राज्य में अब संगठित गिरोह से जुड़े अपराधियों की खैर नहीं। ऐसे गिरोह से जुड़े अपराधियों के खिलाफ पूरे राज्य के किसी भी थाना क्षेत्र में अब एटीएस छापेमारी कर सकेगी। इसके साथ ही अपराधियों के खिलाफ एटीएस के थाने में प्राथमिकी दर्ज की जाएगी और इसकी जांच भी एटीएस ही करेगी।
झारखंड में जल्द लागू होगा मेडिकल प्रोटेक्शन एक्ट। राज्य में जल्द मेडिकल प्रोटेक्शन एक्ट लागू किया जाएगा। चार राज्यों से मेडिकल प्रोटेक्शन एक्ट की फाइल मंगाई गई है, जिसकी समीक्षा की जा रही है। इसमें कुछ संशोधन के साथ इस एक्ट को लागू किया जाएगा। उक्त बातें सूबे के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कही। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.